Latest update of ITI ITI की लेटेस्ट अपडेट जिसमें नया syllabus जो workshop calculation and science Turner trade के लिए है FIRST year Turner trade के FIRST year के लिए जो syllabus है, नया syllabus है workshop calculation and science में, उसकी लेटेस्ट अपडेट के लिए आज हम ये वीडियो बना रहे हैं। स्वागत है आपका MECHTECHITI यूट्यूब चैनल में। MECHTECHITI यूट्यूब चैनल में हमने पिछले वीडियो में ही जानकारी दी थी कि जो है आपके आईटीआई से संबंधित कई सारे बदलाव होने वाले हैं। जो डीजी DGT ने जो फैसला लिया है अपनी मीटिंग्स मीटिंग के दौरान, चेयरमैनशिप मीटिंग के दौरान में, उसमें कई सारे बदलाव आईटीआई के syllabus में आईटीआई की पढ़ाई के दौरान लिए जाएंगे। एडमिशन से संबंधित और एडमिशन के एग्ज़ाम्स से संबंधित जो है कई सारे बदलाव किए जाएंगे। इनमें से एक बदलाव जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो हमने डिस्कस किया था, अभी मैं उसको फिर से डिस्कस कर रहा हूँ यहाँ पर। जो दूसरा एजेंडा था, simplification of workshop calculation and science. Workshop calculation and science और इंजीनियरिंग ड्राइंग का जो syllabus है उसको मैक्सिमम 40 आवर्स करने के लिए यहाँ पर बदलाव लाया गया है। तो मैक्सिमम 40 घंटे की पढ़ाई आपकी workshop calculation and science और इंजीनियरिंग ड्राइंग की होगी। और यहाँ और इसमें एक चीज़ और जो बहुत इंपॉर्टेंट बताई गई थी वो ये कि स्टूडेंट्स को अलग से ईडी यानी इंजीनियरिंग ड्राइंग और workshop calculation के लिए एग्ज़ाम्स में बैठने की ज़रूरत नहीं होगी। 2022 में भी जो बच्चे अभी एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, जो करंट सेशन में भी जो बच्चे एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, उनके लिए भी अलग से एग्ज़ाम जो है workshop calculation and science और ईडी का नहीं देना है, ये, ये फैसला लिया गया है। तो इसके तहत आप देखेंगे कि कई सारे बदलाव जो है इसके syllabus में भी किए गए हैं। तो यहाँ पर जो है द ये लिखा हुआ है, the revised simplified syllabus will be followed from the current session also. तो करंट सेशन में भी जो है, ये करंट सेशन में भी रिवाइज्ड syllabus को फॉलो किया जाएगा। और इसके लिए जो, जो भी बच्चे फेल हो गए थे पिछले एग्ज़ाम्स में, तो उनके लिए सप्लीमेंट्री का एग्ज़ाम अलग से किया जाएगा, उसकी व्यवस्था अलग से होगी। बहरहाल आज जो हम टॉपिक लेकर के आए हैं वो टॉपिक इसी से रिलेटेड है कि workshop calculation and science और इंजीनियरिंग ड्राइंग का जो syllabus है इसको मैक्सिमम 40 घंटे का जो किया गया है, मर्ज किया गया है ट्रेड थ्योरी के साथ, ट्रेड थ्योरी के सब्जेक्ट के साथ, उस 40 घंटे में कौन सी चीज़ें पढ़नी है और कौन सी चीज़ें नहीं पढ़नी है, ये हम लोगों को आज देखना है। तो इसके लिए मैं जो आज का जो वीडियो लेकर के आए हैं हम, उसमें मैं आपको बताऊँगा कि workshop calculation में आपको क्या-क्या पढ़ना है और क्या-क्या नहीं पढ़ना है। देखिए बच्चों, एक चीज़ बहुत ज़रूरी है कि हम लोग जब एग्ज़ाम्स की तैयारी करते हैं, जब हम लोग कोई पढ़ाई करते हैं, तो हमें इस बात का पता होना चाहिए कि what we have to study and what we have not to study. ये भी हमारा फंडा इसको बिल्कुल क्लियर रखना चाहिए कि हमें क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है, क्योंकि ये किसी पर्टिकुलर एग्ज़ाम के लिए आप सब कुछ पढ़ करके जाएंगे तो भी आपके लिए फ़ायदा नहीं है और कुछ भी पढ़ करके नहीं जाएंगे तो भी कोई फ़ायदा नहीं। तो इसलिए आज जो ये वीडियो हम बना रहे हैं उसका बनाने का मेन पर्पस यही है कि workshop calculation and science और इंजीनियरिंग ड्राइंग के लिए जो syllabus नया तैयार हुआ है वो syllabus हम आपको यहाँ पर समझाना चाह रहे हैं कि syllabus में क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड की गई हैं और क्या-क्या चीज़ें पिछले syllabus से हटा दी गई हैं, डिलीट कर दी गई हैं। तो चैनल में जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। अगर आप चैनल में नए हैं, ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि सब्सक्राइब करने से हमारे आने वाले जो वीडियोज़ हैं, हमारे आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन भी आपको प्राप्त होता रहेगा अगर आप बेल आइकन प्रेस कर देंगे तो। और आज का ये हमारा प्रयास अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक, ज़्यादा से ज़्यादा Turner ट्रेड के बच्चों तक जो है ये syllabus पहुंच सके। क्योंकि आज का ये जो वीडियो हम लेकर के आए हैं ये स्पेसिफिकली एक Turner ट्रेड के लिए, Turner ट्रेड जो कि मैकेनिकल की ट्रेड है, मैकेनिकल की Turner ट्रेड के लिए हम ये FIRST YEAR के लिए ये syllabus लेकर के आए हैं। हम इसी तरह से और भी ट्रेड्स के syllabus डिस्कस करेंगे अपने वीडियो के माध्यम से। तो चैनल में अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। ज़्यादा समय ना वेस्ट करते हुए हम लोग सीधे चलते हैं workshop calculation and science के Turner ट्रेड के FIRST YEAR के syllabus पे, जो कि मैं आज आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो चलिए तो चलिए देखते हैं revised syllabus for workshop calculation and science engineering trade Turner trade के लिए। यहाँ पर Turner ट्रेड के लिए जो syllabus workshop calculation and science का है उसमें क्या-क्या चीज़ें, क्या-क्या टॉपिक रिटेन किए गए हैं और कौन-कौन से टॉपिक्स को हटा दिया गया है, डिलीट कर दिया गया है, उनको अभी हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहली चीज़ जो रिटेन की गई, सबसे पहला टॉपिक है वो है यूनिट एंड फ्रैक्शन। आपने पढ़ा होगा यूनिट में जो है, जो यूनिट टॉपिक है इसके अंतर्गत आपका F P S system, C G S system, M K S और एस आई यूनिट्स का पूरा टॉपिक होता है और क्लासिफिकेशन ऑफ पूरा यूनिट सिस्टम का पूरा क्लासिफिकेशन जो है पढ़ने के लिए मिलता है। तो ये आपका रिटेन किया गया है इस टॉपिक के अंतर्गत और इसी के अंतर्गत आपके फ्रैक्शंस भी जो है वो भी रिटेन किया गया है। इसमें factors, H C F, L C M problems और फ्रैक्शन में addition, subtraction, multiplication and division, decimal fraction में addition, subtraction, multiplication and division, इस तरह के जो टॉपिक्स हैं, इस तरह के जो सब टॉपिक्स हैं उन्हें रिटेन किया गया है। तो over and overall unit and unit and fraction topic को रिटेन किया गया और इसके जो के लिए जो रिवाइज टाइम दिया गया है वो चार घंटे का समय दिया गया है। सेकेंड टॉपिक जो रिटेन किया गया है वो है square root, square root ratio and proportion percentage. Square root ratio and proportion percentage इस टॉपिक को भी रिटेन किया गया है। इसके लिए टोटल आवर्स दिए गए हैं वो है छः घंटे। इस टॉपिक के अंतर्गत में स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट इसे ये रिटेन्ड है। फिर simple problems using calculator, application of Pythagoras theorem and related problems, ratio and proportion, ratio and proportion direct and indirect proportion ये रिटेन किया गया है। फिर है percentage, percentage changing, percentage to decimal and fraction, ये रिटेन किया गया है। तो ये टॉपिक्स रिटेन किए गए हैं। इसके लिए टोटल जो आवर्स दिए गए हैं वो है छः घंटे का समय आपको दिया गया है। नेक्स्ट जो है टॉपिक जो रिटेन किया गया है वो है मटेरियल science. तो मटेरियल science में type of metals, type of ferrous and non ferrous metals ये रिटेन किया गया है। इसमें physical and mechanical properties of metal ये रिटेन किया गया है। Introduction of iron and cast iron ये रिटेन किया गया है। और साथ ही साथ difference between iron and steel, alloy steel and carbon steel ये टॉपिक रिटेन किया गया है। इसकी, इसमें एक टॉपिक था जो पहले था उसे डिलीट कर दिया गया है, वो है properties and uses of rubber, timber and insulating material. ये टॉपिक हटा दिया गया है, डिलीट कर दिया गया है, आप देख सकते हैं। नेक्स्ट जो टॉपिक है, फोर्थ जो टॉपिक है जो रिटेन किया गया है वो है mass, weight, volume and density. तो mass, weight, volume and density में जो रिटेन किया गया है वो है mass, volume, density, weight and specific gravity, numericals related to these, ये जो है ये रिटेन किया गया। और इसी टॉपिक का जो sub topic related problems of mass, volume, density and weight and specific gravity, इसको जो है डिलीट कर दिया गया है, ये हटा दिया गया है। तो ये चौथा टॉपिक था जो कि रिटेन किया गया है और उसमें से भी basically mass, volume, density, weight and specific gravity को रखा गया है। इसके लिए जो लर्निंग आवर्स दिए गए हैं वो है टू आवर्स, तो यानी दो घंटे का समय दिया गया है। इसके अलावा जो फिफ्थ टॉपिक जो रिटेन किया गया है वो है speed and velocity, work, power and energy. इसमें इस जो टॉपिक में, ये पूरे टॉपिक में जो चीज़ रिटेन की गई है वो है केवल ये, यानी कि work, power, energy, H P, I H P, B H P, efficiency, ये ये टॉपिक जो है रिटेन किया गया। बाकी सारी चीज़ें डिलीट कर दी गई हैं, जिसमें से speed, velocity, speed velocity related problems, potential energy, kinetic energy and related problems with assignment, ये सब डिलीट कर दिया गया। क्योंकि आमतौर पर ये जो टॉपिक्स हैं, ये टॉपिक्स हम ऑलरेडी स्कूल में पढ़ करके आते हैं। Speed and velocity, rest, motion, speed, difference between speed and velocity, acceleration and retardation, ये सारी चीज़ें हम पढ़ करके ही स्कूल से आ जाते हैं। तो ये टॉपिक बेसिकली इससे हटा दिया गया है। बात करते हैं अगले टॉपिक की। तो जो अगली चीज़ जो रिटेन की गई है वो है heat, temperature and pressure. Heat, temperature and pressure में आप देख सकते हैं क्या रिटेन किया गया है। केवल एक टॉपिक इसमें से रिटेन किया गया है, वो है ये concept of pressure. Concept of pressure को ही रिटेन किया गया है। यूनिट ऑफ, जिसमें यूनिट ऑफ प्रेशर पढ़ना है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर पढ़ना है, absolute pressure, gauge, pressure gauge, pressure and gauges used for measuring pressure, ये रिटेन किया गया है। बाकी सारे heat and temperature coefficient of linear expansion, thermal conductivity of insulator, problems related to heat loss, heat gain, concept of heat and temperature, ये सारी चीज़ें यहाँ से हटा दी गई हैं। इसके लिए आपको केवल एक ही टॉपिक इसमें कॉन्सेप्ट ऑफ प्रेशर ही पढ़ना है, बाकी नहीं, बाकी टॉपिक जो है नहीं पढ़ना है। तो ये इसके लिए जो लर्निंग आवर्स दिए गए हैं वो चार घंटे का समय दिया गया है।
अब कॉन्सेप्ट ऑफ प्रेशर के बाद जो अगला टॉपिक रिटेन किया गया है वो बेसिक इलेक्ट्रिसिटी। तो बेसिक इलेक्ट्रिसिटी को भी पूरी तरह से रिटेन नहीं किया गया, इसमें से मैक्सिमम चीज़ें जो है डिलीट हो गई आपके नए नए वाले syllabus में। तो इसमें जो रिटेन की गई है वो है introduction and uses of electricity. Introduction and uses of electricity को रिटेन किया गया है। इसमें electric current, AC, DC and their comparison, voltage, resistance and their units, इन इस मेन टॉपिक को रिटेन किया गया और इसके लिए जो लर्निंग आवर्स दिए गए हैं वो है टू आवर्स, दो घंटे के लिए का समय इसके लिए दिया गया है। इतना ही रिटेन इसमें हुआ है, ज़्यादा रिटेन इसमें नहीं हुआ, बाकी चीज़ें डिलीट कर दी गई हैं। नेक्स्ट जो टॉपिक रिटेन हुआ है वो है मेंसुरेशन। मेंसुरेशन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए इसमें मैक्सिमम चीज़ें जो है इसमें रिटेन की गई हैं। इसमें सबसे पहली चीज़ area and perimeter of square, rectangular, rectangle and parallelogram, ये रिटेन किया गया है। Area and perimeter of triangle ये रिटेन किया गया है। Area and perimeter of circle, semi circle, circular ring, sector of circle, hexagon and ellipse, ये चीज़ें रिटेन हुई हैं। एक टॉपिक और जो बच रहा है surface area and volume of solid, जिसमें से cube, cuboid, cylinder, sphere and hollow cylinder, ये टॉपिक रिटेन किया गया है। बाकी इसमें हेक्सागोनल, कॉनिकल और सिलेंड्रिकल शेप्ड सरफेसेस में जो total surface area and capacity in litres, ये टॉपिक डिलीट कर दिया गया है। तो इसके लिए जो टोटल लर्निंग आवर्स दिए गए हैं वो आठ घंटे का समय दिया गया मेंसुरेशन टॉपिक के लिए। अगला टॉपिक जो रिटेन हुआ है, जो इसका लास्ट टॉपिक रिटेन हुआ है, वो है लीवर एंड सिंपल मशीन्स। तो सिंपल मशीन्स एंड लीवर्स भी जो है ये पूरी तरह से रिटेन नहीं हुआ है। इसमें lever and simple machine, lever and types, ये टॉपिक रिटेन किया गया है। बाकी simple machine, effort and load, mechanical advantage, velocity ratio, ये सारी चीज़ें डिलीट कर दी गई। लास्ट टॉपिक जो इसमें रिटेन किया गया है वो है आपका ट्रिग्नोमेट्री। ट्रिग्नोमेट्री को रिटेन किया गया है, ट्रिग्नोमेट्री को यहाँ पर रिटेन किया गया है। इसमें से measurement of angles, trigonometrical ratio, trigonometrical tables, ये तीन टॉपिक इसमें जो है रिटेन किए गए हैं। बाकी application and calculation of height and distance या सिंपल एप्लीकेशन, ये डिलीट कर दिया गया है। तो टोटल जो आपका रनिंग, जो लर्निंग आवर्स निकलता है वो फोर्टी आवर्स निकल रहा है। तो इस बात के लिए आपको ध्यान देना है कि आपको जो टोटल लर्निंग आवर्स मिलते हैं workshop calculation के लिए वो हैं फोर्टी आवर्स, ठीक है। तो ये फोर्टी आवर्स जो है आपको मिल रहे हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आपने syllabus अपना देख लिया होगा और ये syllabus में जो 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 टॉपिक रिटेन किए हैं इसकी जो जानकारी हमने आपको दी है ये आपको पसंद आई होगी, आपने नोट कर ली होगी। आ, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और साथ ही साथ चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हम इसी तरह से आईटीआई से रिलेटेड जानकारियाँ, syllabus, यहाँ तक कि जो एग्ज़ाम की तैयारी है वो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के माध्यम से उनके वीडियोस बना करके हम लाते रहते हैं। तो चैनल में जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए जिससे हमारे आने वाले वीडियोस आपसे मिस ना हो। आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।